Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो चलिए करते हैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस। तो देखिए यहाँ पर फिजिक्स में waveoptics यानी कि तरंग प्रकाशिकी से एक सवाल हमारे सामने है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि दो कला संबद्ध स्रोत से चलने वाली दो तरंगें अध्यारोपित होती हैं, तो किसी बिंदु पर इसके मध्य कालांतर फाई है, तो आपको परिणामी विस्थापन और तीव्रता के लिए सूत्र स्थापित करना है। तो देखिए इसके पहले हम परिणामी विस्थापन के लिए अध्यारोपण के सिद्धांत से हम परिणामी विस्थापन ला चुके हैं। तो आपको याद होगा कि परिणामी विस्थापन हम क्या लेकर के आए थे। ओके, तो परिणामी विस्थापन हम लेकर के आए थे कि दो तरंगे यदि होती हैं जिनका विस्थापन अलग-अलग, एक का ए वन होता है, एक का ए टू होता है, तो परिणामी विस्थापन होता है ए स्क्वायर बराबर A one square plus A two square. इसको आप एक काम करिए, कैपिटल ही रहने दीजिए, कैपिटल ए स्क्वायर बराबर A one square plus A two square plus two A one A two और कॉस ऑफ कितना हुआ करता है फाई, ये हुआ करता है। इसको नंबर वन दे दीजिए। अब मैं आपको कुछ रूल बता रहा हूँ। देखिए जो तीव्रता होती है ना, तीव्रता आई जो होती है वो आयाम के वर्ग के समानुपाती होती है। इसका मतलब यदि आप यहाँ से आई हटाओगे, सॉरी समानुपात हटाओगे तो कोई नियतांक आएगा के ए स्क्वायर, तो जो तीव्रता होगी वो क्या हो जाएगी के ए स्क्वायर। अब आप एक काम करो, जो आपके पास में समीकरण एक है, समीकरण एक लिख लो। क्या आपके पास में समीकरण एक, ए स्क्वायर बराबर हो गया A one square plus A two square plus two A one A two cos का फाई, ये आपके पास में है। इस पूरे समीकरण में आप के का गुणा कर दो तो क्या हो जाएगा, के ए स्क्वायर बराबर के ए वन का स्क्वायर प्लस के ए टू का स्क्वायर प्लस के का गुणा यहाँ भी करोगे तो टू को आप आगे ले आओ और A one A two cos of phi, ठीक है। आप देखो के ए स्क्वायर को क्या लिख सकते हो, आप इस के ए के स्क्वायर को लिख सकते हो कुल तीव्रता इक्वल टू, ये क्या है ए वन है, मतलब ये पहले विकिरण की तीव्रता बनेगी I one square, ये बनेगी दूसरे विकिरण की तीव्रता प्लस टू को बाहर रहने दो। अब देखो ये आपके पास में के ए वन है, के ए वन को आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो के ए वन को आप इसे लिख सकते हो, देखो के है ना, दो बार है के, तो के को एक बार आप क्या करो अंडर रूट के एक बार और अंडर रूट के दो बार कर लिया तो के ही बन गया। अब ए वन, ए वन है तो ए वन स्क्वायर कर दोगे तो ए वन रूट के बाहर आ जाएगा, ए वन बन जाएगा। ए टू स्क्वायर कर दोगे रूट के अंदर तो ए टू बाहर आएगा, रूट बन जाएगा, ए टू बन जाएगा, और यहाँ पे क्या बचेगा कॉस फाई। बिल्कुल सही लिखा मैंने ये टर्म, आप थोड़ा इसको रियलाइज कर लो, फील कर लो, तब आपको पता चल जाएगा भाई के इंटू के रूट के अंदर के आएगा, A one square A A A one आ जाएगा, A two square A two आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो I equal to I one square plus I two square plus two, ध्यान से देखो ये क्या हो जाएगा, के ए वन स्क्वायर क्या होगा, I one होगा ना, तो ये under root I one under root I two और कॉस ऑफ कितना फाइव। तो ये हो गया परिणामी तीव्रता का व्यंजक, परिणामी तीव्रता का जो व्यंजक आएगा वो होगा, ये होगी। तो ये निकलेगी आपकी परिणामी तीव्रता। कोई पूछे परिणामी तीव्रता क्या होती है, तो I बराबर I one plus I two plus two under root I one under root I two cos of phi, ठीक है ना। ये होती है आपकी परिणामी तीव्रता। इससे आप अधिकतम और न्यूनतम तीव्रता भी निकाल सकते हो। Thank you so much, धन्यवाद।